हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका देश दुनिया की तमाम खबरों में। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कुछ ऐसी खबरें जिसे सुनकर आप जी हाँ दोस्तों खुश हो जाएंगे, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम बताने वाले हैं आपको जो है तमाम प्रवासी मजदूरों के लिए जो है सरकार ने एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया है। और जानेंगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर कि क्या ट्रेनें चालू होंगी या नहीं होंगी तीन मई के बाद। जी हाँ दोस्तों, सब खरी खबर को बताएंगे। और साथ ही दोस्तों राशन आपको जो है बढ़ के मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, कितना राशन आपको जो है बढ़ा के दिया जाएगा वो भी जानेंगे। और साथ ही दोस्तों आधार कार्ड से जुड़ी कुछ नई खबरों के बारे में जानेंगे। साथ ही दोस्तों कुछ जिले ऐसे हैं जिन्हें ग्रीन जोन घोषित किया गया, कुछ जिलों को जो है ऑरेंज जोन और किसी को रेड जोन। जी हाँ दोस्तों, जानेंगे इस खबर को विस्तार से कि क्या आपका जिला ऑरेंज है, रेड है या ग्रीन जोन में है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर आपको latest update हमेशा सबसे आगे मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले कोरोना अपडेट्स को लेकर। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, दुनिया भर में जी हाँ दोस्तों कोरोना का संक्रमण जो है बहुत तेजी से फैल रहा है। लगभग तीस लाख से ज्यादा लोग जो है अभी तक इसकी चपेट में आ चुके हैं। बात करें उत्तर कोरिया के जो है चांसलर, जिसे हम जानते हैं किम जोंग के नाम से, जी हाँ दोस्तों, काफी लोगों को जो है ऐसा अनुमान है कि रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि वो जो है अब नहीं रहे हैं कोरोना संक्रमण के मामले में, लेकिन काफी ऐसे रिपोर्ट्स बता रहे हैं कि वो अभी जीवित भी हैं। तो यानी कि देश दुनिया में कहीं पर भी, यानी कोई बड़ा आदमी हो चाहे छोटा आदमी हो, जी हाँ दोस्तों, किसी को भी जो है कोरोना वायरस नहीं छोड़ रहा है। तो इसलिए आप लोग सुरक्षित रहिए, अपने घरों में रहिए और सेफ रहिए। बात करते हैं भारत में कितना है कोरोना संक्रमण के मामले, तो अभी तक जो है ताजा रिपोर्ट के मुताबिक, जी हाँ दोस्तों, वीडियो को आप जब तक देख रहे हैं तब के रिकॉर्ड के हिसाब से पैंतीस हजार लोग जो हाँ दोस्तों कोरोना के संक्रमण में पाए गए हैं। जी हाँ दोस्तों, पैंतीस हजार। और बात करें मरने वालों की संख्या तो ग्यारह सौ से ज्यादा जो है हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, इस समय जो है बहुत तेजी से जो है भारत स्टेज थ्री के लेवल पे पहुंचने जा रहा है, जिसकी वजह से lockdown को जो है बढ़ाने की जो है आशंका ज्यादा है। जी हाँ दोस्तों, तीन मई के बाद lockdown खुलेगा या बढ़ेगा, अभी तक सरकार ने इसके ऊपर फैसला नहीं लिया है, लेकिन जहां तक अगर सरकारी आंकड़े और जो अनुमान है विशेषज्ञों का, उनके अनुसार जो है lockdown थ्री आने वाला है, क्योंकि अभी तक कोरोना के ऊपर संक्रमण जो है उसका जो है लगातार बढ़ रहा है, उसके ऊपर काबू नहीं पाया जा चुका है। और अभी तक टेस्टिंग, जी हाँ दोस्तों, अभी तक टेस्ट ही नहीं हो पाया है इतने लोगों का कि जो है भारत सरकार ये कह सके कि हाँ अब lockdown यहाँ से खोला जा सके। बात करते हैं अगली सबसे बड़ी खबर। सबसे बड़ी खबर इसलिए दोस्तों क्योंकि आप सभी लोग बेसब्री से जितने भी प्रवासी मजदूर भाई बहन हैं, जो शिक्षक हैं, चाहे जो विद्यार्थी हैं, चाहे जो प्रवासी पर्यटक हैं, काफी ऐसे लोग हैं जो एक जगह पे जो है फंसे हुए हैं lockdown की वजह से। जी हाँ दोस्तों, काफी ऐसे लोग हैं जो घूमने के लिए निकले थे, अपने छुट्टियां बिताने के लिए निकले थे, लेकिन lockdown के चलते जो है तमाम राज्यों के जो है बॉर्डर सील कर दिए, जिसकी वजह से वो वहां फंस गए। और ऐसे मजदूर भाई बहन जो हर साल जो निकलते हैं अपने घरों से कमाने के लिए, रोजगार की तलाश में, और जो अन्य अन्य राज्यों में जो है जाकर बसे हुए हैं, जो दिन दिहाड़ी की मजदूरी करते हैं, किसी मिलों में काम करते हैं, किसी फैक्ट्रियों में काम करते हैं, चाहे रिटेल शॉप में काम करते हैं, इसी कई तरीके के जो है काम करते हैं ऐसे मजदूरों के लिए। जी हाँ दोस्तों, जो है सरकार ने जो है बहुत ही बड़ा निर्णय लिया कि उनके लिए जो है बॉर्डर खोल दिए जाए। जी हाँ दोस्तों, यानी वो एक स्थान से दूसरे स्थान पे जा सकते हैं, यानी कि बसों के माध्यम से जो है लोग जाया जा रहे हैं, क्योंकि राजस्थान सरकार ने सबसे पहले जो है बसों के माध्यम से जो है तमाम मजदूरों को लाने की जो है प्रक्रिया शुरू कर दी है। दो दिन पहले से ही जो है वहां पर बसें चलाई जा रही हैं। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, रेलवे से जुड़ी सबसे बड़ी खबर ये आ रही है कि रेलवे, जी हाँ दोस्तों, काफी लोगों के मन में ये डाउट था कि रेलवे चालू होगी नहीं चालू होगी, लेकिन आपको बता दूं दोस्तों आज की ताजा अपडेट के अनुसार जी हाँ दोस्तों रेलवे शुरू हो चुकी है। special train, जी हाँ दोस्तों, कोई नॉर्मल train नहीं, ये special train होंगी। आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, यानी कि अगर आप महाराष्ट्र में फंसे हैं तो आपको जो है महाराष्ट्र में से रजिस्ट्रेशन करना होगा कि मैं बिहार का हूँ और मैं बिहार जाना चाहता हूँ। आपको एक फॉर्म दिया जाएगा, ऑनलाइन ही होगा सब कुछ, आपको भरना है मोबाइल पे, ताकि ये आंकड़े जो है बिहार सरकार के पास पहुंचे। उसके हिसाब से जो है वो केंद्र सरकार को बताएंगे कि हमारे इतने मजदूर इस जगह जो है इस जिले में जो है फंसे हुए, हम इस जिले में से एक special train चलाएंगे जिससे तारीख पे जो है सभी का टेस्ट होगा और उस टेस्ट होने के बाद जो है आप सभी को जो है उसमें बैठा कर ले जाया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सबसे पहली train जो चलाई गई वो है तेलंगाना में। जी हाँ दोस्तों, तेलंगाना में जो है शिबू सोरेन की जो सरकार है झारखंड में, उन्होंने जो एक train चलाई जिसमें बारह मजदूर, जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ी खबर यह है कि बारह मजदूर मजदूर दिवस यानी एक मई के दिन पे जो है सभी लोग अपने घर पे लौट रहे हैं। तो ये बहुत ही बड़ी खबर है और बहुत ही खुशियों की खबर है आप सभी के लिए, तमाम ऐसे मजदूर भाई बहन जिनको अभी तक ये जानकारी नहीं पहुंची होगी तो प्लीज ये वीडियो को शेयर कर सकते हैं आप प्लीज, और ताकि सभी लोगों के पास ये जानकारी पहुंच सके कि ट्रेनें चालू हो चुकी हैं। अब आपको जो है कहीं हड़ताल करने की या सड़कों पर उतरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सरकारों ने जो है ये फैसला ले लिया है कि सबसे पहला काम, अगर lockdown बढ़े ना बढ़े उससे कोई फर्क आपको नहीं पड़ेगा। आप लोगों के लिए जो है सबसे पहला काम कि आप लोगों की टेस्टिंग होगी, स्क्रीनिंग होगी, पहले जांच होगी, उसके बाद जो है आपको ट्रेनों के माध्यम से या बसों के माध्यम से जैसा भी आपको सुटेबल रहेगा वो आप सरकार आपकी आपके राज्यों में ले जाएगी। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है कि राशन, जी हाँ दोस्तों, राशन की जो समस्या इस समय देश में सबसे आगे है, क्योंकि सरकार ने तो वैसे पाँच पाँच किलो राशन देने का जो है वादा किया और काफी जगहों पे जो है राशन दिया भी जा रहा है, लेकिन कालाबाजारी दिन का दिन बढ़ती जा रही है। जी हाँ दोस्तों, कुछ ऐसे राज्य हैं जहाँ पे राशन, जो सरकारी राशन की दुकान है वहाँ पे जो है कालाबाजारी तेजी से बढ़ रही है। यानी कि आम जनता के लिए जहाँ राशन पाँच किलो प्रति लोगों के लिए आया था, यानी किसी घर में अगर पाँच लोग हैं, छह लोग हैं, सात लोग हैं, तो वहाँ पे जो है राशन वाला आपको सिर्फ बीस किलो या बाईस पच्चीस किलो जो है देके हटा दे रहा है, बाकी के दस किलो पाँच किलो राशन जो है वो घपला कर देता है। इसी प्रकार की कहीं पर भी घटना होती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके राशन कार्ड में जितने नाम है उस हिसाब से आपको राशन नहीं मिल रहा है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें अपना जो है नाम और अपना पता जरूर बता दीजिए। पता में सिर्फ आप अपना डिस्ट्रिक्ट बता दीजिए और स्टेट बता दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, उसके ऊपर जो है कार्रवाई की जाएगी ताकि आप सभी का जो हक है वो मिले। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने जो है किसानों के लिए, जी हाँ दोस्तों, किसानों के हित के लिए जो एक बहुत ही बड़ी योजना का जो है उद्घाटन करने वाले हैं, जिसके अंतर्गत तीस करोड़ लोग, जी हाँ दोस्तों, तीस करोड़ ऐसे किसान मजदूर भाई बहन जो किसानों जो है अपनी खेती से जो है अपना रोजगार चलाते हैं, उन सभी के लिए जो एक योजना पारित करने वाले हैं, जिसके अंतर्गत जो lockdown की वजह से उनका नुकसान हुआ है, जो फसलें बर्बाद हुई, काफ़ी जगह पर जो है बारिश की वजह से फ़सलें बर्बाद हुई, काफ़ी जगह ऐसे टमाटर की खेती वगैरह जहाँ पे जो है कच्चा माल होता है, जो जल्दी खराब हो जाते हैं, lockdown के चलते जिनका नुकसान हुआ, उन तमाम लोगों का जो है निरीक्षण होगा, यानी कि कितना नुकसान हुआ है आपकी ज़मीन के हिसाब से, आपका प्रति हेक्टेयर के हिसाब से जो है आपको पैसे दिए जाएँगे और मैक्सिमम आपको जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा आपको चार लाख तक का, जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छी खबर ये है कि चार लाख तक का जो है आपको भुगतान किया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने भी इस बात की पुष्टि की है कि उत्तर प्रदेश में भी जो भारी माल का जो है नुकसान हुआ होगा, जिसका भी बारिश की वजह से या भूकंप की वजह से या फिर आंधी तूफ़ान की वजह से, उन तमाम लोग किसानों को जो है उनकी क्षतिपूर्ति करके दी जाएगी। सरकार के द्वारा चार लाख तक का मुआवजा आपको दिया जाएगा। अगली खबर की तरफ़ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने किया है एक करोड़ बीमा का योजना। जी हाँ दोस्तों, एक करोड़ का बीमा आपने सही सुना है। सरकार ने कहा है कि कोरोना वायरस जो कोरोना के संक्रमण में लड़ रहे हैं, जैसे कि सफ़ाई कर्मचारी, चाहे डॉक्टर्स हों, चाहे नर्सेस हों, चाहे कुछ स्वयं सेवक हों, कुछ एनजीओ के जो है लोग हैं जो लगे हुए इस काम में, काफ़ी आप लोग घर बैठे और आपको सारी ज़रूरतमंद की चीज़ें आपके घर पहुँच जाए। ऐसे लोगों को अगर कोरोना का संक्रमण होता है, यानी किसी भी प्रकार की क्षति होती है, कुछ जगहों पर आपने देखा होगा कि डॉक्टर्स की टीम पर जो है लोग हमले कर रहे हैं। ऐसे हमले में भी किसी को अगर कुछ नुकसान होता है, ऐसी कुछ भी घटना घटित होती है तो सरकार जो है उनके परिवार वालों के लिए, जी हाँ दोस्तों, एक करोड़ का बीमा जो है घोषित की है। सरकार पैसे देंगी एक करोड़। महाराष्ट्र सरकार ने भी पचास लाख देने का जो है वादा किया है। तो यानी कि तमाम नर्सेज, डॉक्टर्स के लिए अगर कुछ भी कोरोना संक्रमण से जो है ग्रसित होंगे तो इनके परिवार को पचास लाख रुपए दिए जाएँगे। तो ये बहुत ही बड़ी खबर है, बहुत ही अच्छी खबर है। अगली खबर की तरफ़ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, शिक्षा से जुड़ी खबरें बहुत ज़रूरी होती हैं क्योंकि तमाम बच्चों का भविष्य जो है इस समय रुका हुआ है कि क्या होगा, सरकार क्या फैसला लेगी। तो दोस्तों, आप सभी के लिए एक अच्छी खबर यह है कि सरकार ने फैसला ले लिया है, केंद्र सरकार ने, कि आप सभी का जो है एग्जाम्स कैंसिल कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जो नौवीं से ग्यारहवीं तक के थे उनको जो है पोस्टपोन करके पास कर दिया जाएगा। सिर्फ और सिर्फ कॉलेज वालों का पेपर होगा। जी हाँ दोस्तों, कॉलेज का एग्जाम लिया जाएगा जो जून जुलाई में होगा आपका। तो जून के पंद्रह जून के बाद का जो अपडेट है, लेकिन अगर कोरोना संक्रमण ज़्यादा हुआ तो उसके बाद वो पोस्टपोन हो सकता है, लेकिन फिलहाल जो ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार पंद्रह जून के बाद आपका एग्जाम लिया जाएगा। अब बात करते हैं कॉलेज स्कूल कब से चालू होंगे। जी हाँ दोस्तों, तेरह जून से जो है हमेशा जो है एकेडमिक ईयर जिसे हम कहते हैं कि सालाना सत्र जो है शुरुआत होता था, लेकिन इस बार जी हाँ दोस्तों सरकार ने यह फैसला किया है कि अब सितंबर से यानी कि जो नए एडमिशन्स होंगे, जो नए बच्चे आएंगे एडमिशन्स लेने के लिए, उनके लिए जो है डेट है वो सितंबर तक का है और सितंबर से शुरू होगी आपकी क्लासेस, कोचिंग क्लासेस, चाहे हो आपके कॉलेज के लेक्चर्स हो, चाहे एमबीबीएस के हो, सारे सब किसी भी क्षेत्र के हों, आपके जो है सितंबर मंथ से स्टार्ट होंगे। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने जो है तीन तरह के जोन बनाया है, एक है रेड जोन, एक ग्रीन जोन और एक आपका जो है हॉटस्पॉट के टाइप है। तो आप यानी कि ऑरेंज जिसे हम कहते हैं, तो ऑरेंज, रेड और ग्रीन ये तीन जोन है जहां पे यानी कि एक होता है एचआर जिसे हम कहते हैं हाई रिस्क, एक होता है एलआर जिसे कहते हैं हम लो रिस्क। यानी हाई रिस्क ये होता है जिन्हें कोरोना पॉजिटिव पाया गया है और उनके संपर्क में जो लोग आए हैं ये वो होते हैं, और जो उनके संपर्क में आए हैं, उनके जो संपर्क में आए हैं वो होते हैं लो रिस्क। तो ये तीन तरह की चयन होती है। तो इसके लिए जो है सरकार ने जो है जो एक रणनीति बनाई है जिसके अंतर्गत जिलों को जो है घोषित किया जाएगा रेड जोन में, ग्रीन जोन में और ऑरेंज जोन में। यानी कि जहां पर रेड जोन होगा वहां पे lockdown आपका नहीं खुलेगा, वहां पे आपको कुछ शर्तों के साथ कुछ चीजें की दुकानें खोली जाएंगी। लेकिन ग्रीन जोन और ऑरेंज जोन में जहां सारी दुकानें खुल जाएंगी, यानी चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स की हो, चाहे गैजेट्स की दुकानें हो, टीवी, फैन, पंखा, लाइट, जो भी चीजें हैं, यानी तमाम वो दुकानें जो बंद थी काफी लंबे समय से, ताकि राजस्व का जो घाटा हो रहा है, जी हाँ दोस्तों, भारत सरकार को एक दिन में चालीस हजार करोड़ का नुकसान होता है, तो आप समझ सकते हैं इसमें सोलह लाख करोड़ का जो है नुकसान भारत को ऑलरेडी, जी हाँ दोस्तों, भारत सरकार को इतना हो चुका है। और अगर तीन मई के बाद lockdown बढ़ता है तो आप समझ सकते हैं कि भारत की आर्थिक स्थिति कितनी ज़्यादा खराब हो सकती है। तो दोस्तों इसलिए सरकार ने जो है बहुत ही बड़ा फैसला लेते हुए कहा है कि तमाम जितने भी सरकारी कर्मचारी हैं उन सभी का, जी हाँ दोस्तों, डीए जिसे हम कहते हैं डीए, एचआरए, ये सारी चीज़ें जो है कट होगी डेढ़ साल तक के लिए। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, डेढ़ साल तक किसी भी सरकारी नौकरी वाले को जो है पगार में से डीए, एचआरए ये सारी सुविधाएं जो है हटा ली गई हैं, यानी इन्हें नहीं मिलेगा। डेढ़ साल तक के लिए आपको जो है इन चीज़ों का जो है भुगतान नहीं किया जाएगा। तो यानी लगभग अगर देखा जाए जिनकी पगार छप्पन हज़ार, मैं आपको एक मिनिमम बता रहा हूँ, अगर छप्पन हज़ार यानी पचास हज़ार के ऊपर है उनको कम से कम जो है ढाई हज़ार का नुकसान होगा। यानी कि ये ढाई हज़ार रुपये कटेंगे, क्योंकि सरकार इन पैसों को जो है बचा रही है, क्योंकि सरकार के पास इस समय बैंक बैलेंस खत्म हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, सरकार का राजस्व घाटा बहुत ही ज़्यादा जो है नीचे हो रहा है और इन्हीं सबको जो है भर क्षतिपूर्ति करने के लिए सरकार ने यह फैसला लिया कि तमाम सरकारी कर्मचारियों का जो है सैलरी कटेगी। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं, रिलायंस इंडस्ट्री। जी हाँ दोस्तों, रिलायंस इंडस्ट्री आप पता होगा आपको, क्योंकि भारत के सबसे बड़े उद्योगपति मुकेश अंबानी ने ये घोषणा की है कि तमाम हाइड्रोकार्बनिक जो क्षेत्र में काम करते हैं रिलायंस के कर्मचारी, उनकी जो है तीस प्रतिशत सैलरी कटेगी और इनकी जो सालाना सैलरी होती है पंद्रह लाख। लेकिन अगर पंद्रह लाख के ऊपर अगर आपकी सालाना सैलरी है तो आपकी जो है आधी सैलरी कटेगी। जी हाँ दोस्तों, आधी सैलरी कटेगी अगर पंद्रह लाख सालाना के ऊपर है। जी हाँ दोस्तों, इन सभी की जो है घोषणा मुकेश अंबानी ने स्वतः कर दी। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको दे रही है वोडाफोन, जियो, जीएस कंपनियां जैसी दो जीबी प्रतिदिन। जी हाँ दोस्तों, दो जीबी प्रतिदिन नेट जो है दे रही है और ये आपको मिलेगी फ्री। जी हाँ दोस्तों, आप जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप जो है पता कर सकते हैं, आपका जो भी सिम कार्ड है वोडाफोन का है, चाहे एयरटेल का है, चाहे जियो का है, आप सभी को जो है दोस्तों lockdown की वजह से जो है ये सारी सुविधाएं दी जा रही है, तो आप सब इसका लाभ उठा सकते हैं। बात करते हैं अगली सबसे बड़ी खबर की तरफ। सरकार के द्वारा दिए जा रहे जनधन खाते में पैसे अगर आपको नहीं मिल रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, कई लोग ऐसे हैं जिनके खाते में अभी तक पैसे नहीं आए क्योंकि उनके पास जनधन खाता नहीं है, तो क्या ऐसे लोगों की कैसे मदद की जा सकती है? तो सरकार ने कहा है कि ऐसे लोगों की मदद की जा सकती है क्योंकि lockdown में भी बैंक आपका खुला हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आपको जाना होगा आपके बैंक में और lockdown का कुछ नियम है। जी हाँ दोस्तों, उन शर्तों का पालन करते हुए आपको जाना है, भीड़ जमा नहीं करनी है और उसके बाद आप जाके बैंक में जो है जनधन खाता के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कम ही समय में जो है आपका जो है खाता खुल जाएगा और उसके बाद सरकार के द्वारा भेजी जा रही सभी मदद आप पा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सरकार जो है सभी के खाते में दो दो हज़ार रुपये जो है फर्स्ट वीक में, यानी कि सप्ताह के पहले ही सप्ताह में जो है आपको दे देती है और उसके बाद महिलाओं के खाते में पाँच पाँच सौ रुपये जो है जमा करवाती है ताकि ऐसे कुछ लोगों का जो है मदद हो सके। बात करते हैं अगली सबसे बड़ी खबर की तरफ। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने दिया है तमाम घरेलू महिलाओं के लिए जो है एक बहुत ही बड़ा तोहफा। जी हाँ दोस्तों, कम से कम चालीस करोड़ लोग जो है इस योजना से जो है लाभ पा पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ सिलेंडर के प्राइस के लिए, जो आपको सिलेंडर की सब्सिडी दी जाती थी, यानी gas बाटलों पर जो सब्सिडी दी जाती थी, उसे अब डबल कर दिया गया है। आप अपने बैंक के खाते में जाकर जो है इसे चेक कर सकते हैं, यानी कि जो आपको चालीस, पचास, सौ, पाँच सौ जो आते थे उसका जो है दुगना हो जाएगा, जो भी आपको बाटले के हिसाब से आपको आता था। तो ये जो है दुगना किया है सरकार ने इसलिए क्योंकि ताकि काफ़ी जो कमज़ोर वर्ग के लोग हैं उनको काफ़ी मदद होगी सिलेंडर वगैरह भराने में। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस समय देश में जी हाँ दोस्तों petrol के दाम जो है एक रुपये बढ़ चुके हैं। वैसे देखा जाए दोस्तों तो इस समय इंटरनेशनल मार्केट में जी हाँ दोस्तों जहाँ पे कच्चा तेल का दाम जो है बहुत गिरा हुआ है, उसके बावजूद जो है भारत में जो है petrol के दाम क्यों बढ़ रहे हैं, ये बात बहुत ही हैरानी करने वाली है तमाम लोगों के लिए, क्योंकि समय कच्चा तेल बहुत ही सस्ता मिल रहा है, क्योंकि इस समय जो है lockdown के चलते जो है इसकी खपत नहीं हो पा रही थी पेट्रोलियम की पदार्थों की। जी हाँ दोस्तों, उसे निकालने के बाद उसे रखने के लिए जो है तमाम कंपनियों के पास जो है स्पेस यानी जगह नहीं थे, उसके बावजूद सरकार ने जो है petrol के दाम जो है एक रुपये बढ़ा दिए। वैसे देखा जाए तो ये बहुत ही गलत चीज़ है, लेकिन फिलहाल दोस्तों इस समय जो है petrol के दाम आपको एक रुपये जो है बढ़ा के मिलेंगे। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर जितने भी तमाम मजदूर भाई बहन है जिन्हें भी गाँव जाना है या फिर आप किस स्टेट में है, आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें रजिस्ट्रेशन नंबर दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कि आप इस राज्य में है और आपको यहाँ पे जाना है, क्योंकि सरकार ने जो है कहा है कि जितने भी लोग को अपने अपने गाँव जाना है उन्हें जो है एक रजिस्ट्रेशन करना होगा। जी हाँ दोस्तों, उसके बावजूद ही जो है आपको एक एक कोड मिलेगा, उस कोड के हिसाब से जब आपका नंबर आएगा तो आपको जो है train के माध्यम से आपके गांव पहुंचाया जाएगा। तो दोस्तों इसके लिए जो है आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं आप किस राज्य के हैं, क्योंकि सभी राज्यों के लिए जी हाँ दोस्तों, जिसे उत्तर प्रदेश जाना है उसके लिए हेल्पलाइन नंबर अलग है, बिहार।